आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हेल्दी और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी, जो झटपट से बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही हेल्दी होता है। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने एक कप के जितना बेसन ले लिया है। तो आप जितनी मात्रा में जितने लोगों के लिए बना रहे हैं उसके हिसाब से आप बेसन घटा बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने कच्चे टमाटर को काट करके ले लिया है। तो दो टमाटर लिया है, दो प्याज लिया है जिसको बारीक बारीक चॉप कर लिया है और एक हरी मिर्च को हमने इस तरह से बारीक बारीक चॉप कर लिया है। तो सारी चीज़ों को बारीक ही काटें। तो यहाँ पे देखिए हम सारी चीज़ को इसमें डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर बनाकर खाइएगा, आपको इतना पसंद आएगा कि बार बार बनाकर खाना पसंद करेंगे। और इतना झटपट वाली रेसिपी है कि जब भी आपको छोटी मोटी सुबह शाम में भूख लगती है ना, तो आप उस टाइम पे इसको बना करके खा सकते हैं। बिल्कुल आसान सी रेसिपी है। तो यहाँ पे देखिए हमने हल्दी का पाउडर डाल दिया है। अब जाएगा इसमें लाल मिर्ची का पाउडर। तो आप ना हरी मिर्ची का पेस्ट भी बना करके डाल सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। तो आप लाल मिर्ची नहीं खाते हैं तो हरी मिर्च का पेस्ट डाल दें। इसमें डाल देते हैं स्वाद के अनुसार नमक। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और नए हमारे चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा पहले पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए इसको हमें ना पतला सा बैटर बना के तैयार करना है। ज़्यादा पतला भी नहीं रहेगा। तो मैं आपको घोल दिखाऊंगी कि कैसा बना करके तैयार करना है। तो पहले अच्छे से इसको पहले मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही कम समय में बहुत ही टेस्टी झटपट नाश्ता। और जो हमने इसमें टमाटर डाला है ना फ्रेंड्स, उसके वजह से ना ये चीला ना काफ़ी टेस्टी बनके तैयार होता है। तो देखिए अच्छे से पहले मिक्स करते जाएंगे, थोड़ा थोड़ा ही पानी डालेंगे। आप इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल सकते हैं, तो है तो डाल दीजिए, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है और बैटर जो है बिल्कुल हमारा रेडी हो गया है। तो इसी तरह का कंसिस्टेंसी चाहिए, ज़्यादा हमें गाढ़ा ना ज़्यादा पतला। तो ये देखिए इस तरह से घोल बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए इसको झटपट से बना लेते हैं इसका चीला। तो यहाँ पे हमने लिया है कलछी, इसी की हेल्प से हम इसको बनाएंगे, इस तरह से आसानी होती है। तो तवा गरम कर लिया है और इस पर डाल दिया है तेल। आप घी भी डाल सकते हैं। तो अच्छे तरीके से इसको फैला लेते हैं चारों तरफ से।
अब इसमें एक से डेढ़ चम्मच हम जो बेसन का हमने घोल तैयार किया है ना, बस इसको इसमें डाल देना है और थोड़ा सा धीरे धीरे करके इसको फैलाना है, क्योंकि हमने इसमें टमाटर भी और प्याज काट के डाला है फ्रेंड्स तो इस तरह से थोड़ा धीरे धीरे ही इसको फैलाना पड़ेगा। लेकिन खाने में इतना टेस्टी होगा फ्रेंड्स कि आप ज़रूर एक बार बनाकर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें। तो ये देखिए अच्छे से हमने इसको फैला दिया है। तो थोड़ा सा हमने इसको मोटा ही रखा है, ज़्यादा पतला बनाने की ज़रूरत नहीं है इसको। थोड़ा सा मोटा रहेगा ना फ्रेंड्स तो काफ़ी इसको टेस्ट आएगा इसमें खाने पर। तो थोड़ा सा ऊपर से तेल डाल देंगे ताकि जब पलटें तो अच्छे से नीचे के साइड भी सीख जाए। तो ये देखिए अच्छी तरीके से हमने इसको सेक लिया है। तो नीचे के साइड से सीख गया है तो उसको पलट देते हैं। तो इसको जितना क्रिस्पी बनाएंगे ना फ्रेंड्स उतना खाने में मज़ेदार होगा। तो ये देखिए हमारा टेस्टी चीला बन के तैयार हो गया है। तो इसको निकाल लेते हैं और बाकी का चीला इसी तरह से तैयार कर लेते हैं। तो ये लीजिए हमारा टेस्टी चीला तैयार है। तो आप भी ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। धन्यवाद।